हमारे समिधान को 75 वर्ष हो रहे हैं। भारत के समिधान के 75 वर्ष की याक्रा देश को एक बनाना देश को स्रेश्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है। भारत के लोक तंत्र को मजबूती देने में हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है। मैं सर्म नागरीकों पर बोज बनाना नहीं चाहता कर्तब ये केंद्र सरकार के भी है कर्तब ये केंद्र सरकार के हैं मुलाजिम के भी है कर्तब ये राज्य सरकारों के भी है राज्य सरकार के हैं मुलाजिम के है कर्तब ये हर थानिय स्वराइट संस्ता के है चाहिए पंचायत हो नगरपली का हो मानगरपली का हो तैसल लो जिला हो हर किसी के कर्तब है लेकिन साथ साथ एक सो चालिस करोड देश वास्यों की कर्तब गये अगर हम सब मिल करके अपने कर्तogo का पनिर्वा करेंगे उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जुरूत नहीं पढ़ जाती है मैं चाहता हूँ कि हमारे इस बाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोकतंतर भी मजबूत होगा हमारा सामर्थ और बढ़ेगा और हम एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरी प्यारे देश वासियो हमारे देश में सुप्रिम कौट ने बार बार इनिफार्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अनेक बार आदेश दिये है क्योंकि देश के एक बहुत बढ़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जी सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे है वो सिविल कोड सच्च मुझ में तो एक प्रकार का कम्यूनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जब समिदान के 75 वर्ष मना रहे है और सम्विधान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कौर्ट भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो सम्विधान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करने के लिए करता हूं इस गंबीर विशेप्रदेश पर चर्टा हो ब्यापक चर्टा हो हर्तों ये अपने विचारों को लेकर कर आए और उन कानूनों को जो कानून दर्म के अधार पर देश को बाढ़ते हैं जो उच्छ नीच का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कम्यूनल सिविल को की तरफ जाना होगा और सब जाकर के देश में धर्म के अधार पर जो बेदबाव हो रहे हैं सामान्य नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति में लेगी मेरे प्यारे देश वाजियों जब मैं देश पर एक चिंता हमेशा कहता हूं परिवारबात जातिवा भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है देश को लोग राजमीती को हमें परिवारबाद और जातिवाद से मुक्ति दलानी होगी आज हमने मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जो नौजवान है उसमें लिखा हुआ है माय भारत जिस संगठिन का नाम है उसकी चर्टा लिखी है यहां बहुत बढ़िया तरीके से लिखा हुआ है माय भारत के अने एक मिशन है एक मिशन ये भी है कि हम जल्त से जल्ब बेश में राजनीतिक जीवन में जन प्रतिजिती के रुपे है एक लाख ऐसे नवजवानों को आगे लारा चाहते हैं शुरुआत में एक लाख नवजवानों को आगे लाना चाहते हैं जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनीतिक बैग्राउंड नाफो जिसके माता, पीता, भाई, बेहन, टाचा, मामा, मामी कभी भी राजनीदी में नहीं रहे, किसी भी पीड़ी में नहीं रहे ऐसे होणहार नوجवानों को फ्रेश ब्लड एक लाख चाये वह पंचैत में आएं चाये नगरपालिका में आएं चाहे जिला परिशदों में आए चाहे विदान सभा में आए लोग सभा में आए एक लाख नए नौजवान कोई भी प्रकार का पुर्वकार राजनीति नितियास उनके परिवार का ना हो ऐसे फ्रेश लोग राजनीति में आएं ताकि जाती बात से मुक्ति मिले परिवार बात से मुक्ति मिले लोग तंत्र को समुर्थी मिले और जरूरी नहीं है कि एक दल में जाए उनको जो पसंद हो दल में जाए उस पसंद हो दल में जाकर के वो जन प्रतितिती बन करके आगे आए देश पैय करके चले कि आने वाले दिनों में एक लाख ऐसे नौजवान जो परिवार राजनिती से दूर दूर का समन्द नहीं है ऐसे फ्रेश ब्लड आएंगे तो सोज भी नहीं आएगी सामर्थ भी नहीं आएगा लोग तंत्र समरुद्ध होगा और इसलिए हमें इस में आगे हो रहा है और मैं चाहूंगा कि देश ने बार बार चुनाव इस देश की प्रगेती में रुकावण बन रहे हैं गतिरोत पदा कर रहे हैं आज कोई भी योजना को चुनाव के साथ जोड़ देना आसान हो गया है क्योंकि हर तिन मैने छे मैने कहीं कहीं चुनाव कोई भी ओजना जाहिर करोगा तो मिडिया में जहेंगे चुनाव आया तो फलाना हो गया हर काम को चुनाव के रंग से रंग दिया गया है और इसलिए देश में व्यापक चर्चा हुई है